हमाई चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमाई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल बट्र को दबाईए मैं कुलदीब जांगिट, मेरीडियन कोमर्स क्लासेज में आपका आर्दिक स्वागत करता हूँ आज देखने जा रहे हैं labor control, cost accounting का एक पार्ट है, cost accounting जिसमें labor control MDS University में बहुत important part है cost accounting यहाँ बीकुम फ्स्ट इएर में दे रखिए जिसमें कुछ method दे रखे हैं जो कि important role है उन methods का अगर आप यह method याद कर लेते हैं तो आपका 20 नंबर का topic clear हो जाता है एक्जाम में आप 20 नंबर आराम से लिखे आ सकते हैं फर्स्ट उनिट में यह topic cover होता है अगर यह topic आपको सीखना है और इसके आगे के method इनके questions आपको सीखने है तो हमारा channel है e-learning meridian उसको subscribe कीजिए देखिए सबसे पहला rate है पहला formula है time basis दूसरा है piece basis जिसमें time basis जिसको हिंदी में आप बोलते हो समय अनुसार piece basis कार्या नुसार मजदूरी किस तरीके से दी जाएगी पहली समय नुसार दूसरी कार्या नुसार फिर आता है इनमें bonus plan फिर आता है bonus plan जो आपके syllabus में दे रखे हैं वो normally ये तीन bonus plan दे रखे हैं नॉर्मली ये तीन bonus plan दे रखे हैं आपको पहला हाल से दूसरा roven plan तीसरा immersion bonus plan हाल से bonus plan roven bonus plan और immersion bonus plan ये तीन writer है और स्ट देखिए सबसे पहला plan में आपको बताने जा रहा हूं time basis समय नुसार सबसे पहला plan है जिसमें आपको normal wages कैसे दे नहीं है time taken into rates बस just time taken into rate करेंगे time basis plan complete हो जाएगा दूसरा इसका formula है time allowed into rate time allowed into rate कारेंगे नुसार payment मिल जाएगा बिल्कुल इजी है time allowed into rate फिर ये तीनो प्लान आते हैं इन तीनो ही प्लान में नॉर्मल wages के लिए तो same formula है same formula time taken into rate नॉर्मल wages तो हर प्लान में same है बिल्कुल एक ही है time taken into rate लेकिन इनका bonus अलग अलग है हालसे का bonus प्लान क्या कहता है normal wages तो सी से देंगे और bonus देंगे time saved into rate into 50% time saved into rate into 50% रोवन का bonus प्लान क्या कहता है रोवन का bonus प्लान कहता है आपको time taken upon time allowed into time saved into wages rate time taken upon time allowed into time saved into wages rate ये किसका प्लान है रोवन का बहुत इजी प्लान है ये दोनों ही exam में आते हैं mostly इसका तो किवल प्लान प्लान आपके exam में आता है फोर मार्क्स में हालसे प्लान और रोवन प्लान हालसे प्लान रोवन प्लान exam में आते हैं most important role है ध्यान रखना लेबर कंट्रोल सेकेंड M.D.S. University में immersion plan, immersion plan 4 marks का इकलोता प्लान आता है जिसमें सबसे पहले normal wages दी जाती है फिर दिया जाता है इसमें bonus सबसे पहले क्या दी जाती है normal wages फिर दिया जाता है इसमें bonus normal wages time taken into rate bonus दिया जाता है first point सबसे पहले इसमें आपको निकालने होते है percentage क्या निकालने सबसे पहले percentage किस जगे पर मैं बता रहा हूं पूरा immersion plan camera वाले वहिया camera थोड़ा सा इधर गुमा देवे normal wages निकालेंगे immersion में time taken into rate फिर bonus सबसे बहले निकालेंगे percentage क्या निकालेंगे percentage कैसे निकलेगा time allowed upon time taken into hundred yes यह formula लगा कि आप निकाल लोगे percentage और percentage चेक करेंगे नीचे इसमें तीन point में अगर यह percentage 66.66% तक है तो no bonus किसी भी प्रकार का कोई भी bonus नहीं दिया जाएगा अगर यह percentage 66.66 से लेकर hundred percent तक है तो twenty percent of normal wages जो कि आप यहां पे निकालोगे उसका कितना percent twenty percent दिया जाएगा और अगर hundred से जादा है तो twenty percent तो hundred तक और उसके उपर one percent or more as it is जोड़ जाएगा जितना जादा होगा सो से वो as it is जोड़ दिया जाएगा यह पूरा plan immersion plan आपके exam में four marks तक का आता है अगर इस पूरे labor control के एक एक plan के अगर practical questions आपको करने है तो हमसे जुड़े रहिए हमारा channel e learning meridian subscribe कीजिए अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आईए तो likes कीजिए comments कीजिए तन्यावाद